तो इंग्लेंड में एक और टेस मुकाबला और एक और टेस मैच में ऐस्टेलिया की श्यांदार जीत और जीत भी कुछ ऐसी हुई है आशिस के पहले मैच में के कहने का मन कर रहा है इंडियन टीम कुछ तो सीख लो WTC का फाइनल अभी हाल फिलाल में हुआ ही था और वहाँ एशिस की भी शिरुवात हो गई आपको याद होगा बड़े धमाकेदार तरीके से इस बार एशिस का आगास हुआ 16 जून को ये मैच शुरू हुआ था पहला टेस मैच इस सीरीज का मैं शौक हो चुगा था अपने फोन पर नोटिफिकेशन देखकर के इंगलेंड की टीम ने पहले ही दिन डिकलेर कर दिया बहुत कम ऐसी टीमें होती हैं जो पहले दिन इतना बड़ा स्कोर बना दे इंगलेंड की टीम की बात करें तो पहले दिन उने शतक मिल गया था बहुत क्लासिक बैटिंग रही थी उनकी टीम की तरफ से उनकी टीम की बात करें तो जोरूट ने 108 रन बनाए थे जौनी बैस्टो भी 78 रन बना कर गए और जैक क्रोली ने 11 बनाए थे कुल मिलाकर जो टोटल निकल कर आया था वो 393 के आसपास था और पहले ही दिन डिकलेर कर देने के बाद ऐसा लग रहा था कि अस्ट्रेलिया बैक फूट पर चला जाएगा प्रेशर लेगा लेकिन जनाब वो WDC जीत कर आये हैं तो हवा में तो जीते नहीं अफकॉर्स ऑस्ट्रेलिया के टीम फाइट बैक करना जानती है और जो इंडियन टीम से हाल फलाल में जीते हैं और इंग्लेंड की सर्जमी पर उनका वैसे भी रेकॉर्ड अच्छा रहा है तो दोनों का एक्सपेरियंस मिला और पहली इनिंग्स में ही जबरता सा फाइट बैक ऑस्ट्रेलिया ने क्या बैटिंग से तो इंग्लेंड ने बनाये थे 393 लेकिन फर्स इनिंग्स में ही ऑस्ट्रेलिया की तरफ से 386 रन आ चुके थे 141 रन की इनिंग उस्वान खौजा ने खेली और उसके साथ साथ ऐलेक्स कैरी भी जश्यांसर टन बना कर गए बाकियोंने तो कुछ खास नहीं किया लेकिन ये दोनों ही काफी थे टीम को 386 तक पहुँचाने के लिए अब ऑस्ट्रेलिया की टीम प्रिपेर थी सेकंड इनिंग्स के लिए कुछ बादल भी मैदान में आ चुके थे तो पैट कमिन्स और नैर्थन लियोन ने जिम्मा समाला चार चार विकिट ने लिए सेकंड इनिंग्स में और इस बार 300 टच करने का मौका नहीं दिया तो सेकंड इनिंग्स में ऑस्ट्रेलियन बॉलर्स बड़े अच्छे वेल प्रिपेर नजर आये थे इंग्लिंड की टीम की बात करें तो जादा से जादा उनके प्रेयर्स शैलिस रन की हाईस इनिंग्स खेल पाई थे और इनिंग्स के चलते 273 रन स्कोरबोर्ड पर लग भी चुके थे अब ऑस्ट्रेलिया के सामने टार्गेट था 281 रन का मैदान में बारिज के भी आसार नजर आ रहे थे मुकाबला डिले से भी शुरू हुआ डे 5 में और जब शुरू हुआ न तो बैक टो बैक विगेट्स गिरने शुरू हो चुके थे ऑस्ट्रेलिया टी टीम को रन तो मिल रहे थे एक अच्छी पारी की दरकार थी और लगातार विगेट्स गिरने के सिल्सिले को रोकना था और एक वक्त पर ऐसा लग रहा था कि ये टेस्ट मैच वैसा ना हो जाए जब केन विलियमसन ने लास्ट ओवर की लास्ट वोल पे मैच जिताया था क्योंकि माहौल कुछ ऐसा बन चुका था आप एक इसी हंगड़े को सुन लीजी आपको विश्वास हो जाएगा कहने को तो ऑस्ट्रेलिया की टीम की शिरुबात अच्छी थी सेकंड इनिक्स में भी चेस करते वक जिसमें उस्मान कुआजा ने 65 तो डेविड वॉर्ण ने 36 रंड बनाई थे लेकिन 89 पर तीन विकेट गिरने के बाद आउस्ट्रेलिया की टीम को बैक टो बैक जटके लग रहे थे और इससे पहले कि वो 210 के आगे पहुंचते उनके साथ बड़े विकेट गिर चुके थे अल्मोस हरे खिलाडी 20-15-30 इससे आगे नहीं बढ़ पा रहा था और जीत का सारा जिम्मा कैप्टन के बल पे आ चुका था वो थे पैट कमिन्स और एक खिलाडी जो उनका साथ देते रहे वो थे नेथन लियोंस एक वक्त पर लगने लगा था कि ये मैच इंगलेंड की टीम का हो जाएगा क्योंकि उस वक्त पर लगबग 50 रन चाहिए थे जीतने के लिए और 3 विकेट बज़े थे लेकिन पैट कमिन्स तो पैट कमिन्स हैं ऐसे ही नहीं WTC विनर बन गई अपनी टीम के साथ उन्होंने एक बहुत अच्छी क्लासिक इनिंग खेली और एक क्लासिक 4 जड़कर फिर अपनी टीम को जिता कर गए बैट कमिन्स की बात करें तो उन्होंने 73 बोल के अंदर 4 जोके लगाए, 2 छके लगाए और 44 रन की इनिंग्स के लिए तो नैथन लिओन भी 28 गेंदों में 16 रन बना कर गए कुल मिला कर इस मैच का सार ये है कि पांचमें दिन में ऑस्ट्रेलिया ने मैच को जीता है, वो भी दो विकेट के अंतर से, वो भी टेल एंडर्स के साथ एक बॉलिंग कैप्टन आते हैं, WTC को भी जीतते हैं और एट गबेस्टन के मैदान में अब इंग्लिंड को एशिस के मैच में पांचमें दिन में, लास्ट ओवर्स में हराते हैं ये होती है, टेस्स कैप्टन सी और वाकई में मानना पड़ेगा कि इंडियन टीम और शायद इंडियन टीम के कैप्टन को भी कुछ ना कुछ सीखने की तो जरूत है वह जो अस्ट्रेलिय की जीत के अजशन हर जगे मन रहा है, अफकॉर्स भारतीय फैन्स तो खुश नहीं होंगे, लेकिन फिर भी क्रिकेट के तौर पर आप इनकी जीत को 10 के स्केल में से कितने नमबर देंगे, नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा ये वीडियो आपको अच्छे लगे, जैसे लाइक और शेयर कीजिए, फेस्बुक पर फॉलो, यूट्यूब पर सब्सक्राइब, एन टेलिग्राम पर भी में फॉलो कर लीजिएगा, तैंक यू सो मच